दोस्तों भारत और दक्षिन अफ्रीका के बीच खेली जाने वाली टेस्ट सीरीस टीम इंडिया के स्टार गेंदबाज आर अश्विन के लिए काफी महत्वपूर्ण है। इस श्रिंखला के जरिये उनके पास नंबर वन गेंदबाज और और राउंड़ बनने का मौका है। तो चलिए देख लेते हैं कि अश्विन के पास कौन कौन से रिकॉर्ड बनाने का मौका है। लेकिन इस से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर ले। दरसल, दोस्तों अश्विन ने इस साल टेस्ट क्रिकेट में शांदार गेंदबाजी करते हुए सबसे ज़्यादा बावन विकेट लिये हैं। उनकी गेंदबाजी को लेकर कभी सवाल नहीं उठाया जा सकता। इस सीरीज में अश्विन और राउंडर जडेजा की अनुपस्थिती में एक बल्ले बाज के रूप में भी योगदान देना चाहेंगे। मौझूदा समय में उनकी अगर ICC टेस्ट रैंकिंग देखी जाए तो वह गेंदबाजों में ऑस्ट्रेलिया के कप्तान पैट कमिंज और और राउंडर की लिस्ट में जेसन होल्डर से पीछे हैं। बता दें, आस्ट्रेलिया की मौझूदा टेस्ट कप्तान पैट कमिंज ICC टेस्ट रैंकिंग में दुनिया के नंबर वन गेंग बाज हैं तो वहीं भारत के ओफ गेंग बाजों की रैंकिंग में अश्विन 883 अंकों के साथ दूसरे नंबर पर हैं। अनिल कुंबले के बाद वे भारत की तरफ से सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंग बाज बन जाएंगे। दरसल कुंबले के नाम 619 विकेट दर्ज हैं। वही कपिल देव ने भी टेस्ट में 434 विकेट लिये थे। इस तरह कपिल देव का रिकॉर्ड तोड़ने के लिए अश्विन को केबल आर्ट विकेट की दर्कार है। वहराल, आगे देखना होगा कि अश्विन साथ अफरीका के खिलाफ कैसा प्रदर्शन करते हैं। दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या राश्विन साथ अफरीका के खिलाफ खेली जाने वाली टेस्ट सीरीज के पहले टेस्ट मैच में कपिल देव का रिकॉर्ड तोड़ पाएंगे या नहीं, अपनी राए कमेंट करके जरूर दे और क्रिकेट से रेलेटड ऐसी वीडिय उसके लिए हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें